हेलो दोस्तों, welcome to bihar civil Gyan. मैं हूं आलोक सिंह और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सिलेबस किसका, तो एलएसडब्ल्यू का, लेबर एंड सोशल वेलफेयर। तो आप सभी को मालूम है कि bpsc में 33 ऑप्शनल पेपर होते हैं और इन ऑप्शनल पेपर में से ही आपको कोई एक चूज़ करना होता है, सेलेक्ट करना होता है, जिसकी आपको Mains एग्ज़ाम्स में 300 मार्क्स के 300 मार्क्स के पेपर होते हैं। ठीक है, ये ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को कहा जाता है। ये आपका अपना सब्जेक्ट्स होना चाहिए क्योंकि इससे वो क्वेश्चंस इंटरव्यू वगैरह में भी आपसे पूछ सकता है चीज़ें। ठीक है, यानी कि ये एक ऑप्शनल चूज करना होता है और एक होता है जीएस पेपर वन और एक जीएस पेपर टू। तो मैंने Mains का सिलेबस पूरा डिस्कस कर लिया है, कर दिया है, आप चैनल पे उसको देख सकते हो। तो आज हम सिर्फ इस ऑप्शनल पेपर का जो एलएसडब्ल्यू है इसकी बात हम करेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो आगे मैं एलएसडब्ल्यू का सिलेबस डिस्कस करूं उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप bpsc का Mains या फिर Prelims की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपके लिए Unacademy लाया है फ्री में 300 प्लस लाइव क्लासेस, जिसमें आप डाउट क्लियर कर सकते हैं क्वेश्चन पूछ के। फिर वीकली आपके लिए फ्री मॉक टेस्ट है, लाइव Quizzes है बीस हज़ार plus and T twenty free live quizzes. इतना ही नहीं, अगर आप Bihar SI की प्रिपरेशन कर रहे हो तो मॉक टेस्ट आपके लिए हर शनिवार को, और Prelims की प्रिपरेशन कर रहे हो bpsc की तो हर संडे को आपको मॉक टेस्ट यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है बिल्कुल फ्री। इसमें करना क्या है, कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल। Unacademy का app download करना है, गोल bpsc गोल सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको ये कोड पूछेंगे तो कोड ये वाला लगा देना है BCG10, जिससे आपको जिस, जितना भी Free Plan का जो भी आपको कोर्सेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं वो सब कुछ एक्सेस हो जाएगा, आप देख पाएंगे फ्री में। इसके साथ ही मैं ऐड कर दूं कि Unacademy ला रहा है आपके लिए special class festival for BPSC और Bihar SI के लिए। ठीक है, यह स्पेशल क्लास है, तीन दिनों के लिए है, BPSC three days revision class यहाँ पे आप देख सकते हो। फिर Bihar SI के लिए मेगा टेस्ट सीरीज़ भी है। ठीक है, तो ये सारे फैकल्टीज़ को आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। देख रहे हैं फिफ्टी प्लस लाइव सेशन है, fifty plus live session every हर दिन। तो ये आपको फ्री में प्रोवाइड किया जा रहा है स्पेशल क्लास, तो आप अभी जल्दी से इसको ज्वाइन कर सकते हैं। bpsc Mains की प्रिपरेशन करने के लिए आपको सिक्सटी डेज़ का बैच एक लॉन्च किया है Unacademy ने lakshya BPSC के नाम से। तो सिर्फ साठ दिनों में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा, प्रिपरेशन कराया जाएगा। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप Mains की प्रिपरेशन एक सही तरीके से करना चाहते हैं।
और Unacademy पर आप कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो आप सिंपली BCG10 लगाइएगा, आपको 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा। तो जल्दी से आप अपना मनी सेव कीजिए और अपने पढ़ाई को बूस्ट कीजिए। तो ये देख सकते हैं, ये जो सिलेबस है LSW का, ये इंग्लिश सिलेबस है। यहाँ पे सेक्शन 1 और सेक्शन 2 यहाँ पे आप देख सक देख पा रहे होगे, ठीक है। ये इंग्लिश में है और यहाँ पे आप देख सकते हो हिंदी वाला भी सेक्शन है जहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो दोनों चीज़ें मैं दिखा दूँगा आपको, अच्छे से आप इस चीज़ को समझ पाओगे, ठीक है। तो चलो फिर शुरू से मैं बताता हूँ इसका। तो यहाँ पे आप अगर देख देख रहे होगे तो इस जो सिलेबस है, ये सिलेबस का दो सेक्शन है, ठीक है। दो सेक्शन है, एक एक सेक्शन और यहाँ पे दूसरा सेक्शन। तो पहले सेक्शन की बात करें, पहले सेक्शन में देखते हैं तो labour legislation and labour administration. Labour legislation यानी कि जो लेबर का कानून है और लेबर का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके बारे में पहला सेक्शन कहता है, ठीक है। ठीक इसी तरह से आपका जो हिंदी वाला है वो होगा, देखिए श्रम विधान एवं श्रम प्रशासन, ये फर्स्ट सेक्शन में है। तो इसी तरह से आपका हिंदी रहेगा और इंग्लिश में आपको आपको जिस चीज़ में समझना है उस समझ सकते हैं। और ये वाला मैं आपको टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ शेयर कर दूंगा, आप वहाँ भी देख पाएंगे। तो यहाँ देखिए आप, पहला जो है इसमें फर्स्ट में कि principle of labour legislation, kinds of labour legislation, कि जो भी मूल्य यानी कि जो भी मूल्य सिद्धांत हैं, लेबर के कानून हैं, उसको उस पे और उसके कितने प्रकार के हैं उसको आप यहाँ पे पढ़ना होगा। उसके उससे क्वेश्चंस यहाँ पे bpsc पूछेगा, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है। फिर अगर सेकंड देखें तो brief history of labour legislation in India, जो भी लेबर पे कानून है, कानून बना हुआ है, उस पे एक आपको ब्रीफ history, उसका history आपको पता होनी चाहिए, तभी आप वहाँ पे लिखने के होंगे। भारत भारत में भारत में श्रम विधान का संक्षिप्त इतिहास, तो ये चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए, तब आप कुछ वहाँ पे लिख सकते हो। क्योंकि क्वेश्चन जो आएगा वो इधर से उधर जोड़ के थोड़ा बहुत आएगा, तो वहाँ से आप ये चीज़ समझ पा रहे होगे।
आगे देखिएगा, अगर आगे हम देखते हैं यहाँ पे तो third number provisions related to labour in the Indian constitution. अब भारतीय संविधान में जो प्रोविजंस क्या है लेबर से रिलेटेड, तो भारतीय संविधान का आपको डीपीएस, डीपीएसपी पता होगा, जिसमें 42, 43 ये सब ये लेबर लॉ है, ठीक है। डीपीएसपी का जो आर्टिकल है 42, 43, तो इस ये सब जो चीज़ें हैं हमारे भारतीय संविधान में, उन सब चीज़ों पे हमको आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पर देख सकते हो following labour laws as amended up to date, main provisions and evaluation. अब ये 4 नंबर का ही ए बी सी डी है, यहाँ पे देख रहे होगे। तो 4 नंबर में बोल रहा है कि जो भी ये लॉज हैं, जो, जो भी कानून हैं जो बनाए गए हैं लेबर पे, वर्कर्स पे, वो आपको कंठस्थ होना चाहिए। तभी यहाँ देखो फैक्ट्रीज एक्ट 1948 आपको ध्यान रखना है, मिनिमम वेजेस 1948, वर्किंग इन बिहार भी रखना है, payment wages act 1936, equal remuneration act 1976 and workmen's compensation act 1923। ये जितने भी एक्ट हैं सबको आपको मालूम होना चाहिए, सब पे आपका नोट्स प्रॉपर होना चाहिए, आपको वो बार बार उसको रिपीट करना चाहिए, तभी आप एल एस डब्ल्यू में अच्छा मार्क्स ला पाओगे। और बिल्कुल एल एस डब्ल्यू में लोग बहुत ही आसान समझते हैं, लेकिन हाँ इसमें भी थोड़ा पढ़ना पड़ेगा आपको, ऐसा ही कुछ नहीं हो जाएगा। फिर मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 में जो आया था, फिर employees state insurance 1948, payment of gratuity act 1972, child labour मैं बताऊंगा आपको कि ये कहाँ से पढ़ोगे, वो चीज़ भी मैं बात करूंगा आगे, ठीक है। पहले मैं आपको सिलेबस डिस्कस कर देता हूँ। चाइल्ड लेबर जो है एक्ट 1986, बीड़ी और सिगार वर्कमैन एक्ट 1966, ये पिछले बार ये बीड़ी और सिगार वर्कमैन एक्ट पर ये क्वेश्चंस भी आया था पिछली बार मेंस में। Bihar shops and establishment act 1953, international labour organisation composition, activities, creation of international standards, फिर labour influence on Indian labour legislation, labour administration. और यहाँ पर देखिए लेबर एडमिनिस्ट्रेशन बिहार में को भी आपको ध्यान रखनी होगी। और यही अब सेक्शन 1 आपने देख लिया, सेक्शन 1 था labour legislation and labour administration. अब यहाँ पे सेक्शन 2 अगर देखोगे तो यहाँ पे इंडस्ट्रियल रिलेशंस है, ठीक है, कारखानों का रिलेशंस और क्या सोशल वेलफेयर हैं वर्कर्स के लिए, उन सब चीज़ों पे सेक्शन 2 में यहाँ पे बात करी जा रही है। जैसे इंडस्ट्रियल रिलेशंस और trade unions, reference to India और बिहार को भी साथ में देखिए, जो भी चीज़ें पढ़ी है उसको बिहार, अगर वो बिहार में भी अवेलेबल है तो बिहार को भी साथ में लेकर ही आपको चलना होगा।
फिर देखिए इंडस्ट्रियल रिलेशन, उसके कॉन्सेप्ट क्या हैं, स्कोप क्या है, मेन एस्पेक्ट्स क्या हैं, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स स्ट्राइक्स क्या होते हैं, फॉर्म्स, कॉजेज, उसके क्या कारण है, prevention, different methods of settling different disputes. तो इन सारे चीज़ों को आपको ध्यान कैसे होगा, तो ये सब कुछ आपका प्रॉपर एक नोट्स होगा तभी होगा, क्योंकि बुक्स में है, बिल्कुल बुक्स में है सारी चीज़ें, लेकिन बुक्स में क्या होता है कि कुछ चीज़ें यहाँ दी, इस इस पेज में दी गई है, कुछ उस पेज में दी गई है, कुछ उसमें। तो आपको क्या करना है कि सारे सिलेबस के अकॉर्डिंग, जो भी आपका एल एस डब्ल्यू में सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हर नोट्स को प्रिपेयर कर लेना है एकदम से लाइन वाइज लाइन, तभी आपका ये चीज़ें अच्छा हो पाएगा। फिर वर्कर्स पार्टिसिपेट मैनेजमेंट, वर्कर का जो मैनेजमेंट पार्टिसिपेशन है वो क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, institutions, present positions, causes of failure in India, ठीक है, trade unions in India, brief history उसका बताइए, उसके क्या, उसके काइंड्स बताइए, कितने प्रकार के हैं trade unions in India, objectives उसके क्या होते हैं, methods, achievement and structure, government, political affiliation, leadership, code of discipline and code of conduct, social welfare and social security, social security security meaning, उसके मीनिंग बताइए, स्कोप बताइए, नेचर, मेथड, ये सारा कुछ आपको ध्यान रखना होगा। अनएम्प्लॉयमेंट, मीनिंग, काइंड्स, कॉजेज, फिर poverty, meaning, kinds, extent, causes, measures of eradicating, special government programme for eradicating. फिर चाइल्ड वेलफेयर के बारे में बात बात करनी है कि उसकी बच्चों के का जो बच्चों के कल्याण के लिए प्रॉब्लम जो क्या है बच्चों के साथ, वेलफेयर मेजर्स कैसे ले सकते हैं बच्चों के साथ, बच्चों के लिए, वीमेन वेलफेयर क्या है, प्रॉब्लम्स क्या हो रही है वीमेन वेलफेयर में, वेलफेयर मेजर्स ऑफ देम। फिर welfare of scheduled caste, scheduled tribe, problems, welfare measures, फिर प्रोहिबिशन, पोजीशन इन बिहार भी आपको बताना है, प्रोस्टिट्यूशन जो है उसमें नेचर, उसका क्या कारण है, इफ़ेक्ट्स क्या है, मेजर्स क्या हैं। फिर बेगरी जो मतलब भीख मांगने का है, nature course situation in Bihar, क्या बिहार में इसका सिचुएशन क्या है, तो ये साथ में बिहार को भी कनेक्ट करके आपको चलना होगा। Social security programmes of government of Bihar, old age pension, unemployment dole, group insurance, rehabilitation, bonded labours. तो ये सारे चीज़ें आप देख सकते हो कि ये आपको पढ़ना होता है। तो पहले तो आपको यहाँ चीज़ यही करना होता है कि ये सारे एक्ट्स को बिल्कुल ही कंठस्थ आपके जुबान पे होनी चाहिए, तभी आप इस सब चीज़, अब ऐसा थोड़ी आपसे पूछेगा कि ये ये सिर्फ एक्ट बताओ, आप ज़रूर पूछेगा, बोलेगा कि फैक्ट्रीज एक्ट बताओ और उसके साथ भी दो क्वेश्चन लगा के बताएगा, ठीक है। तो इस तरह से आएगा, क्योंकि Mains का आप प्रिपरेशन कर रहे हो, Prelims का तो कर नहीं रहे हो कि ऑब्जेक्टिव आपका हो जाएगा।
तो इस तरह से सेक्शन वन और सेक्शन टू यहाँ पे इस तरह से आपको यहाँ पे दिया गया है, इसी तरह से आपको मिलेगा। यहाँ पे भी आ, हिंदी में भी देख लो तो थोड़ा सा न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, मजदूरी भुगतान अधिनियम, समाज पारिश्रमिक। सेकंड में देखो तो अन, अनुशासन संहिता एवं आचरण संहिता, समाज कल्याण एवं सामाजिक सुरक्षा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा इस, इसमें भी वही सेम रहेगा, हिंदी में सारे कुछ है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में, हाँ ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये ये भी आपको ध्यान रखनी होगी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, उसका गठन, क्रियाकलाप, अंतर्राष्ट्रीय श्रम सृजन, भारतीय श्रम विधान पर प्रभाव, बिहार में श्रम, तो ये भी एक काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है ये नंबर नंबर फिफ्थ। तो ये सब कुछ का आपको प्रॉपर नोट्स होने चाहिए। अभी कैसे आप पढ़ोगे तो देखो क्या करना है। पहली तो कि बुक्स आती हैं, ठीक है, इसके बहुत सारे बुक्स आते हैं। एक मैं सजेस्ट करूँगा, एक है एस सी श्रीवास्तव का, ठीक है, एस टी एस सी श्रीवास्तव का बुक आता है, ये आप खरीद सकते हैं और उसमें से आपको सारे एक्ट्स को देख देख के निकाल के आपको एक नोट्स प्रॉपर बनाना होगा। एक तो है, कोई भी बुक लीजिएगा तो आपको इसी तरह से नोट्स वगैरह तो बनाने पड़ेंगे। नोट्स, हाँ ये चीज़ है कि अगर आप नोट्स भी खरीद सकते हो, bpsc के पास गेट है, वहाँ पे बगल में एक गली है, गली में बहुत सारा नोट्स भी वो वहाँ पे शॉप में प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, वो bpsc का पूरा नोट्स प्रोवाइड करता है। वहाँ पे आप जाओगे तो आप ख़रीद सकते हो। अगर आपको आप नोट्स किसी के लिखा हुआ पढ़ने में आप कंफर्टेबल हो, नोट्स हैंड रिटन नोट्स पढ़ने में कंफर्टेबल हो तो आप ले सकते हो। देखो मैं ये नोट्स नहीं ख़रीदता हूँ, एक्चुअली में क्या होता है कि मुझे नोट्स दूसरे का लिखा हुआ रिटर्न नोट्स मुझे पसंद नहीं है, एक्चुअली मैं नहीं पढ़ पाता हूँ, मेरा नहीं हो पाता है उससे, ठीक है। तो आप लोग अगर कंफर्टेबल हो तो आप ज़रूर नोट्स लो, वो बहुत ही आपके लिए बढ़िया होगा चीज़ें, वहाँ से आप जाकर ले सकते हो और आप इसको प्रिपरेशन किसका कर सकते हो। सिर्फ नोट्स से आप पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपना सिलेबस देखते रहना, सिलेबस देखना बहुत ज़रूरी है। इसको मैं शेयर कर दूंगा और सिलेबस हमेशा देखते रहना, याद होना चाहिए आपको सिलेबस। सिलेबस भी अगर exam में नहीं आता है लेकिन फिर भी आपको सिलेबस याद होगा तभी आप आगे कुछ कर पाओगे। तो ये चीज़ें भी ध्यान रखना। और जहाँ तक बात है इसके कुछ कंटेंट्स की, तो मैं एक्ट वगैरह लाता रहूँगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ सिलेबस, बीच बीच में मैं कुछ कुछ इसके जैसे इसके एक्ट्स जैसे हैं, फैक्ट्रीज एक्ट हैं, ये मिनिमम वेजेस एक्ट हैं, पेमेंट वेजेस एक्ट हैं, तो एक एक करके पर्टिकुलर मैं वीडियोस के फॉर्म में आपको प्रोवाइड करता रहूँगा, जिससे आपको ये हिंट्स होगा, प्रॉपर पता चलेगा कि किस तरह से हम इसको पढ़ सकें और याद कर सकें। तो ये चीज़ों का आपको यहाँ से नॉलेज मिलता रहेगा, ठीक है।
तो यही था आप लोगों का बहुत दिनों से डिमांड चल रहा था कि आप बताओ मुझे एल एस डब्ल्यू का सिलेबस, तो ये सिलेबस हमने बता दिया है और बाकी कंटेंट्स आप कहाँ से लोगे वो तो भी मैं बता दिया। और मैं धीरे धीरे एक आध चीज़ों पे मैं वीडियो बनाऊँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं पूरा एल एस डब्ल्यू आपको करा दूँगा, ठीक है, लेकिन मैं हिंट ज़रूर करता रहूँगा, बीच बीच में मैं देता रहूँगा आपको एल एस डब्ल्यू पे, ठीक है। तो इन चीज़ पे ध्यान आप रख सकते हैं। So thank you for watching Bihar Civil Gyan. See you in the next video.